जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि पुरुषोत्तम मास में पड़ने वाली एकादशी का महत्व क्या है, साथ ही साथ पुरुषोत्तम मास की एकादशी को करने से कौन से पुण्य फल की प्राप्ति होती है और इस एकादशी की व्रत की कथा क्या है। दोस्तों, हम संपूर्ण जानकारी देंगे पुरुषोत्तम मास में पड़ने वाली एकादशी के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो पुरुषोत्तम मास में पड़ने वाली एकादशी को पद्मिनी एकादशी या कमला एकादशी के नाम से भी जानते हैं। प्रत्येक तीसरे वर्ष पुरुषोत्तम मास में पड़ने वाली पुरुषोत्तमा एकादशी का बहुत अधिक महत्व होता है। इस तिथि को भगवान श्री कृष्ण ने उत्तम तिथियों में से एक कहा है, जिसका व्रत करने से श्री महालक्ष्मी जी की अनुकूल कृपा प्राप्त होती है। इस दिन घर में जप करने का एक गुना, गौशाला में जप करने पर सौ गुना, पुण्य क्षेत्र तथा तीर्थ में हजारों गुना, तुलसी के समीप जप तथा जनार्दन की पूजा करने से लाखों गुना, शिव तथा विष्णु के क्षेत्रों में करने से करोड़ों गुना फल की प्राप्ति होती है। इस एकादशी व्रत की कथा की बात करें तो धर्मराज युधिष्ठिर द्वारा इस एकादशी के विषय में प्रश्न करने पर भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हे राजेंद्र, उज्जैनी नगर में शिव शर्मा नामक एक श्रेष्ठ ब्राह्मण रहते थे। उसके पांच पुत्र थे। उनमें से सबसे छोटे पुत्र का नाम जय शर्मा था, जो धर्म भ्रष्ट होकर पाप मार्ग की ओर चल पड़ा, जिसके कारण उसके माता-पिता और बंधु-बांधव अत्यंत दुखी रहने लगे। उसका कुमार्ग इतना प्रबल हो गया कि स्वजनों ने उसका परित्याग कर दिया। बुरे कर्मों में लीन रहने के कारण कुछ काल के पश्चात माता-पिता ने भी उसे घर से निकाल दिया। वह वन की ओर चला गया और घूमते घूमते एक दिन तीर्थराज प्रयाग जा पहुंचा। भूख से व्याकुल उसने त्रिवेणी में स्नान किया और निकट ही हरिमित्र मुनि के आश्रम में जा पहुंचा। वहां पर ब्राह्मणों द्वारा सभी पापों का नाश करने वाली कमला एकादशी की महिमा सुनी, जो परम पुण्यमयी और भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली है। जय शर्मा ने भी विधि पूर्वक कमला एकादशी की कथा सुनकर मुनियों के आश्रम में ही व्रत किया। जब आधी रात हुई तो भगवती श्री महालक्ष्मी उसके पास आकर बोली, हे ब्राह्मण पुत्र, कमला एकादशी व्रत के उत्तम प्रभाव से मैं तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ और देवाधिदेव श्री हरि की आज्ञा पाकर वैकुंठ धाम से तुम्हें वर देने आई हूँ। जय शर्मा ने कहा कि माँ, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो यह व्रत बताइए जिसकी कथा में साधु संत हमेशा संलग्न रहते हैं। श्री महालक्ष्मी ने कहा, हे ब्राह्मण, एकादशी व्रत का महात्म्य श्रोताओं, एकादशी व्रत का महात्म्य श्रोताओं के सुनने योग्य सर्वोत्तम विषय है। यह पवित्र वस्तुओं में सबसे उत्तम है। इससे सभी पाप कर्मों का नाश होता है और अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। जो पुरुष श्रद्धापूर्वक इस एकादशी का व्रत पालन तथा महात्म्य का श्रवण करता है, वह समस्त महापातकों से भी तत्काल मुक्त हो जाता है। जैसे मासों में पुरुषोत्तम मास, पक्षियों में गरुड़ तथा नदियों में गंगा श्रेष्ठ है, उसी प्रकार तिथियों में एकादशी तथा द्वादशी भी श्रेष्ठ है। यदि सूर्योदय के समय एकादशी हो, सूर्यास्त के समय द्वादशी और रात्रि व्यतीत होते होते त्रयोदशी भी लग जाए तो उस त्रयोदशी के पारण में सौ यज्ञों का पुण्य फल प्राप्त होता है। व्रत करने वाले को व्रती को व्रत करने वाले व्रती को श्री विष्णु के मंत्र का जाप करना चाहिए। श्री हरि की स्तुति करके अपने व्रत का पालन करना चाहिए। जिन्हें मंत्र पढ़ने में किसी तरह की परेशानी आ रही हो, वे श्री पुंडरीकाक्ष की प्रार्थना इस प्रकार करें कि हे श्री हरि, हे कमल नयन, हे भगवान अच्युत, मैं एकादशी को निराहार रहकर दूसरे दिन भोजन करूंगा, आप मुझे शरण दें। दूसरे दिन द्वादशी को प्रातः उठकर स्नान ध्यान करने के बाद पंचामृत से जनार्दन को स्नान कराएं और विधि पूर्वक से तथा यथा उपलब्ध सामग्री के द्वारा उनकी पूजा अर्चना करें। पूजन करने के पश्चात श्री हरि के मंत्र का जाप करें। मंत्र का अर्थ है, हे केशव, मैं अज्ञान रूपी रतौंधी से अंधा हो गया हूँ, आप इस व्रत से प्रसन्न होकर मुझे ज्ञान दृष्टि प्रदान करें। इस तरह से प्रार्थना करें। भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर को समझाते हुए कहते हैं कि हे राजन, जो इस प्रकार पुरुषोत्तमा एकादशी का शुद्ध भाव से व्रत पालन तथा कथा का श्रवण करता है, वह जीवन मरण के बंधन से मुक्त होकर मेरे वैकुंठ धाम को प्राप्त होता है। तो दोस्तों, ये मैंने पुरुषोत्तमा एकादशी की व्रत की कथा बताई, साथ ही साथ मैंने इसका महत्व बताया। आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.